क्या ये रियली पॉसिबल है कि जो गोल्स, जो टारगेट हम लोगों ने साल भर के लिए डिफाइन किए हैं उनको हम 3 महीने के अंदर अचीव कर सकते हैं? मतलब 12 महीने करके जो अचीव होने वाला है वो 12 हफ्ते करके अचीव हो जाएगा। क्या ये रियलिटी है? वेल, 12 week year book के ऑथर तो यही कह रहे हैं, बट हम लोग रियलिटी चेक करेंगे। हम लोग आज की इस वीडियो में यही चेक कर रहे होंगे एंड जान रहे होंगे कि कैसे हम लोग आखिर इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। सो आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है because Brian Moran द्वारा लिखी गई ये किताब आपका पर्सपेक्टिव ही बदल करके रख देगी। किसको लेकर के? गोल सेटिंग को लेकर के, जिस भी तरीके से आप राइट now goal set करते हो। देखो, बहुत सारे बिजनेसेस को आपने देखा होगा, बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा एनुअल गोल्स को सेट करते हुए। इवन आपने भी 12 मंथ प्लान्स को क्रिएट किया होगा अपने लिए, खुद के लिए। कब? 1 जनवरी को as a new year resolution. And आप उस दिन अपने आप से कमिट करते हो कि मैं इस बार दिसंबर तक अपनी लाइफ को टोटली चेंज करके रख दूंगा। वेल, इस कमिटमेंट के बाद 2 वीक्स के बाद क्या होता है वो आपको भी मालूम है एंड मुझे भी मालूम है। यही वजह है कि this type of thinking, इस टाइप की थिंकिंग को, इस टाइप की प्लानिंग को ऑथर इफेक्टिव नहीं मानते हैं। इसको मानते हैं वो वेस्ट ऑफ टाइम। ऑथर के अकॉर्डिंग इस टाइप की प्लानिंग, इस टाइप की थिंकिंग आपको आपके गोल्स तक कभी नहीं पहुंचा पाएगी। सो यहाँ पर क्वेश्चन ये अराइज होता है कि अगर एनुअलाइज्ड प्लानिंग वर्क नहीं करती है then इसका alternative क्या है फिर? इसके बेटर alternative को ऑथर बताते हैं as a 12 week year program. Well, ऐसा क्यों? इसके कुछ रीजंस हैं, तो आइए उनको भी जानते हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर इसके अंदर होता क्या है कि आप 12 हफ्तों को एक साल मान रहे होते हो। पहला रीज़न ये है कि इसके अंदर 12 week year program के अंदर सीजन्स एग्जिस्ट ही नहीं करते। कोई समर नहीं, कोई विंटर नहीं, कोई ऑटम सीजन नहीं, कोई रेनी सीजन नहीं। अब यहाँ पर होता क्या है, ध्यान से समझना इस चीज़ को। यहाँ पर होता है कि ये जो हमारा एक वीक होता है वो हम हमारे दिमाग में एज ए 1 मंथ की तरह सेट हो जाता है। अब यहाँ पर एक वीक एक मंथ की तरह सेटेड है हमारे माइंड के अंदर। तो अगर आप यहाँ पर समझ पा रहे हो चीज़ों को, तो यहाँ पर हो क्या रहा है, हमारी मेंटालिटी में एक शिफ्ट आ रहा है, हमारे माइंडसेट के अंदर एक चेंज आ रहा है एंड यहाँ पर आप टाइम की एक्चुअल वैल्यू को देख पा रहे होगे। इस 12 week year program के ज़रिए आप हर एक दिन, हर एक वीक की एक्चुअल इंपॉर्टेंस को जान रहे होगे। अब हमारा सेकंड जो फ़ायदा है वो है अबाउट एक्साइटमेंट एंड productivity. आप बहुत ही ज़्यादा आप एक्साइटेड फील करोगे एंड प्रोडक्टिव फील करोगे, क्योंकि यहाँ पर आपकी जो डेडलाइन है गोल्स को अचीव करने की वो 4 टाइम्स तक डिक्रीज़ हो चुकी है। नाउ यहाँ पर आप टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करोगे। देखो होता क्या है, जब कभी भी हम एनुअल प्लानिंग करते हैं तो हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं ये चीज़ चल रही होती है, अगर हम किसी भी दिन काम नहीं करते हैं तो, कि मेरे पास पूरा साल पड़ा है। But in the 12 week year program यहाँ पर हर एक दिन की वैल्यू बराबर है 4.5 डेज़ के। सो आपके यहाँ पर टाइम वेस्ट करने के चांसेस जो हैं, जो प्रोबेबिलिटी है वो कम हो जाती है automatically. That's why you become more productive. तो यहाँ पर आप जान रहे होंगे कि आपको हर एक दिन कुछ ना कुछ रिजल्ट्स प्रोड्यूस करके देने हैं अपने आप को। तीसरा रीज़न, यहाँ पर एजम्पशन और थ्योरीज का जो गेम है वो हट जाता है। इसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपको। सबसे पहले तो देखो, जब कभी भी आप एनुअल बेस पे प्लान बना लेते हो ना, तो यहाँ पर ये चीज़ तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है कि आप हर एक एक्शन को आप अपने दिमाग में रख सको उस चीज़ को, एंड जैसा प्लान बनाओगे पूरा साल आप वैसा एग्जीक्यूट करोगे।
तो होता क्या है, on the annual based planning जो आप कर रहे होते हो वो होती है based on assumptions and theories. वहीं पर 12 week year program के अंदर क्या होता है, यहाँ पर जो आप प्लानिंग कर रहे होते हो वो सारी एजम्पशंस को रिमूव कर देता है, because here the time frame is very short and इस शॉर्टनेस की वजह से आप बहुत ही एक्यूरेट प्लान को बना पाते हो एंड उसे बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेटली Productivity के साथ एग्जीक्यूट कर पाते हो and more importantly successfully execute कर पाते हो। हमारा चौथा जो रीज़न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रीज़न है कि जब आपने एनुअल बेस्ड प्लानिंग कर ली एक बार में कि पूरे एक साल का मैंने गोल बना लिया, 9 दिसंबर में अपने आप को यहाँ देखना चाहता हूँ, तो यहाँ पर आपको दिसंबर तक का वेट करना है, दिसंबर तक सारे एक्शंस लेने हैं एंड तब जाके आपको पता चलेगा कि आप कहाँ पहुँचे। But in the 12 week year program आपको 3 महीने बाद ही पता चल जाएगा कि आप कहाँ पहुँचे। फिफ्थ फ़ायदा जो है, फिफ्थ बेनिफिट जो है वो है about relaxation and celebration. Suppose आपने पहली बार 12 week year program को अप्लाई किया, आपने जो गोल सेट किए थे वो अचीव नहीं हुए, तो यहाँ पर आपका पूरा साल ख़राब नहीं हुआ है, आपने अपना बेस्ट दिया पर वो अचीव नहीं हुए। Now again आप कुछ समय का ब्रेक लेकर के एक नई साल की शुरुआत कर सकते हो फिर से as a 12 week year program, क्योंकि अब आपके पास एक साल के अंदर ही 4 साल हैं, क्योंकि यहाँ पर आपने हर एक 3 महीनों को अब एक साल मान लिया है। नाउ अब हम लोग बात करते हैं हमारे अबाउट 4 स्टेप फार्मूला के बारे में। स्टेप नंबर 1, विजन। आप जो कुछ भी अपने सराउंडिंग में देखते हो, सपोज टेक की ही फील्ड में देख लो, कंप्यूटर देख लो, फ़ोन देख लो, ठीक है, वो 2 बार बना है। पहले बनाए किसी के दिमाग के अंदर as an idea, as a vision, and then उस व्यक्ति ने उस पर काम किया एंड उसको फिजिकल फॉर्म दिया। So everything you are using right now is created twice. First it is started as an idea और vision in somebody's head and then second it was created in the physical form. देखो, मैं यहाँ पे कहना ये चाहता हूँ कि before you set your goals, इससे पहले कि आप अपने गोल्स को सेट करो, आपको ये चीज़ समझना बहुत ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी है कि आपकी डेस्टिनेशन क्या है। आपकी डेस्टिनेशन आपके लिए क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए। यहाँ पर ऑथर हमसे सिंपली कहते हैं कि इमेजिन करो कि आपका ईयर ख़त्म हो चुका है, नाउ आप कौन कौन सी चीज़ों को अचीव कर चुके हो, इन चीज़ों को आपको इमेजिन करना है एंड आपको अपने आप को ये डिफाइन करके देना है कि आपके लिए एक परफेक्ट ईयर कैसा दिखता है। At the end of the year how much you are earning, how many businesses you own, how many multiple streams of passive income you have just made. आपके लिए डेफिनेशन अलग हो सकती है। देखो, जैसे फॉर एग्जांपल सपोज आपके दिमाग ने ये इमेजिन किया, आपने ये चीज़ इमेजिन करी कि at the end of the year मैंने एक ऐसा ऑनलाइन बिजनेस इस्टेब्लिश कर दिया है जो कि मेरे को पर मंथ 10 ग्रैंड्स देता है, 10,000 महीने मेरे को घर बैठे देता है। मैंने एक ऐसा ऑनलाइन बिजनेस इस्टेब्लिश कर दिया है। सो अभी आपने सिंपली ये चीज़ इन्विजन करी है, अभी आप एक ड्रीमिंग स्टेज पर हो। तो यहाँ पर क्या होगा, आपका ये जो एनालिटिकल माइंड है वो कहेगा कि यार ये चीज़ बिल्कुल भी रियलिस्टिक है ही नहीं, it is not realistic. तो यहाँ पर ऑथर हमें क्या कहते हैं, और ड्रीम करने के लिए, और ज़्यादा बड़ा सोचने के लिए। बाय the way क्यों? क्योंकि ऐसा करके पहली चीज़ तो हम ये करेंगे कि अपने आप को हम कंफर्ट जोन से पुश आउट करेंगे। नाउ यहाँ पर हमारा दिमाग सोचना चालू करेगा कि how we are going to get there. अब यहाँ पर हमारे दिमाग ने हाउ सोचा, तो यही है हमारा स्टेप नंबर 2, plan your execution. Now यहाँ पर आप ये चीज़ जानते हो कि आप कहाँ जाना चाहते हो। स्टेप नंबर 2 के अंदर आपको क्या करना है, आपको एक प्लान रेडी करना है, एक स्ट्रेटेजिक प्लान की आपको ज़रूरत है जो कि आपको वहाँ लेकर के जाएगा। सो now अब यहाँ पर आपके पास एक क्लियर गोल है, लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ आपको इंश्योर करनी है कि आपके पास बहुत सारे गोल्स नहीं हैं। अपने जज्बातों को काबू में रखकर गोल्स सेट करो एंड जितने हो सके फ्यू एसेंशियल गोल्स को सेट करो। एंड यही है हमारा की पॉइंट इसके अंदर कि हमें ढेर सारे गोल्स की ज़रूरत नहीं है, हमें कुछ फ्यू एसेंशियल वंस की ज़रूरत है जो कि अगर हमने अचीव कर लिए then हमें रिजल्ट्स मिल जाएंगे जो कि हम चाहते हैं। तो अब क्या करना है, अब हमें उन सारे टास्क को, उन सारे स्टेप्स को लिखना है, लिस्ट करना है, जिनको करके हम स्टेप बाय स्टेप वहाँ पर पहुँचने वाले हैं। अगर आप सपोज जैसे आपका गोल बन जाता है कि एक साल में आप 1,20,000 अर्न करना चाहते हो। अब यहाँ पे ध्यान रखना है, यहाँ पे जो एक साल है मैं उसे रेफर कर रहा हूँ एज ए 3 मंथ्स, 12 महीनों को मैं 12 वीक से कंपेयर कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, आप प्लान करोगे कि आप इस चीज़ को कैसे अचीव करने वाले हो। आप पहले प्लानिंग तो ये कर सकते हो कि आप हर एक हफ्ते 10,000 बनाओगे, या फिर पहले 4 हफ्ते हो सकते हैं कि आप पूरा रिसर्च को दोगे, स्टैब्लिशमेंट को दोगे एंड वहाँ पे आपकी कोई अर्निंग नहीं होगी। बट उसके बाद जो आपके जो बचे 8 हफ्ते हैं उनमें आप 15K बना रहे होगे पर मंथ। देखो इन सिंपल वर्ड्स, इस स्टेज पर आकर के आपका प्लान क्या होता है। आपका प्लान ये होता है कि आप हर एक वीक को आइडेंटिफाई करोगे कि हर एक वीक को आपको कुछ इस तरीके से प्लान करना है कि आपको वो डिज़ायर्ड रिजल्ट ला करके दे। एंड इसी के साथ साथ मोर इंपॉर्टेंटली ये आइडेंटिफाई करना है कि उस वीक के अंदर मुझे कौन से टास्क को कंप्लीट करना है जो कि मुझे वो डिज़ायर्ड रिजल्ट्स को लीड करते हुए दिखाई देंगे। एंड इसी के अंदर एक और चीज़ ऑथर ने जो बताई है, जब आप प्लान कर रहे होगे तो आप बहुत बार अपने आप से क्वेश्चनिंग कर रहे होंगे, जो कि एक अच्छी चीज़ है। एंड क्वेश्चनिंग के अंदर भी ये क्वेश्चन कॉमन होगा हाउ का, कि मैं इस चीज़ को कैसे अचीव करूँगा। जो आप बहुत सारे टास्क को लिखोगे, आप वहाँ पर पूछ रहे होगे अपने आप से कि how do I get this task done within 1 week, और how do I get this big goal achieve within 3 weeks, etcetera etcetera. Now step number 3 is about controlling your process. देखो इसकी जो आइडियोलॉजी है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आप हर एक हफ्ते की मंडे को रिव्यू करते हो कि आपने कितनी प्रोग्रेस को बनाया है। आप अपनी प्रोग्रेस को ट्रैक कर रहे होते हो बेसिकली कि आपने पिछले हफ्ते क्या प्रोग्रेस बनाई है, क्या प्रोग्रेस करी है, क्या आपने अपने पिछले वीक्स के जितने भी टास्क लिखे थे उन सबको कंप्लीट कर लिया। एंड जैसे ही आप अपने लास्ट वीक की इवैल्यूएशन कर लेते हो, नाउ आप अपने अगले वीक के जो टास्क हैं उनको प्री प्लान करने लग जाते हो। एंड ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप एडवांस में ही अपनी नेक्स्ट वीक की प्लानिंग करके रख लो। एंड हर दिन आपको ये इंश्योर करना है कि आप सही टास्क को कंप्लीट कर रहे हो and with the right time complete कर रहे हो। Now step number 4 is about measuring your progress. आप अपनी प्रोग्रेस को तब तक ट्रैक नहीं कर सकते जब तक आप उसे मेजर करना नहीं सीख जाते। ऑथर ने इस बुक के अंदर 2 टाइप के मेजरिंग सिस्टम्स के बारे में बात करी है। फर्स्ट है अबाउट रिजल्ट, सेकंड है about execution. Measuring results and measuring execution.
सपोज जैसे फॉर एग्जांपल आप ये डिसाइड करते हो कि आपको एक हफ्ते के अंदर 1 किलो वज़न कम करना है, then इसके लिए आप क्या प्लान करते हो कि आप हफ्ते में 5 बार एक्सरसाइज करोगे, 5 दिन एक्सरसाइज करोगे एंड इसी के साथ साथ पर डे 2000 कैलोरीज को कंज्यूम करोगे। तो मेजरमेंट ऑफ रिजल्ट के अकॉर्डिंग होगा क्या कि आप हफ्ते के एंड में ये देखोगे कि आपका वेट कितना लूज़ हुआ। लेकिन मेजरमेंट ऑफ एग्जीक्यूशन के अंदर आप टोटली ही डिफरेंट अप्रोच को देख रहे होते हो। यहाँ पर आप ये देख रहे हो कि आपने कितने नंबर ऑफ टास्क को कंप्लीट किया। जैसे कि इस एग्जांपल के अंदर मैंने बात करी कि आपको 5 दिनों तक एक्सरसाइज करनी है and on the daily basis आपको 2000 कैलोरीज ही कंज्यूम करनी है। तो क्या आपने इन टास्क को कंप्लीट किया कि नहीं? अगर आपने पाँचों दिन एक्सरसाइज करी है एंड पर डे सिर्फ 2000 कैलोरीज को ही कंज्यूम किया है, then आपने 100% दिया है अपने एंड आपने अचीव किया है अपने गोल को। अब यहाँ पर आप हफ्ते के एंड में ये कैलकुलेट बिल्कुल नहीं कर रहे होते कि आपने कितना वजन कम किया। सो क्वेश्चन ये अराइज होता है कि ऑथर हमें क्या रिकमेंड करते हैं। ऑथर हमें रिकमेंड करते हैं कि हम मेजरमेंट ऑफ एग्जीक्यूशन पर ध्यान दें, ना कि मेजरमेंट ऑफ रिजल्ट के ऊपर। एंड इसका एक और कारण ये भी है कि रिजल्ट हमारे हाथ में बिल्कुल नहीं है। सो जो भी टाइम फ्रेम हमने अपने आप को दिया है, उस टाइम फ्रेम के पूरे हो जाने के बाद हमें अपने आप से ये पूछना है कि हमने जो डिसाइड किए थे जितने भी टास्क को कंप्लीट करने का, क्या हमने वो किया या नहीं। अगर किया then हमने अपना 100% दिया है। So you have to focus on measurement of execution, not the measurement of result. And author इन दो चीज़ों को, ये जो मेजरमेंट के हमने सिस्टम देखे, इनको एक फैक्टर की तरह भी बताते हैं, एक्सप्लेन करते हैं कि जो पाए जाते हैं उन लोगों के कंपैरिजन में जो कि बहुत ज़्यादा कम अचीव करते हैं एज़ कम्पेयर टू उन लोगों के कंपैरिजन में जो कि बहुत ज़्यादा कुछ अचीव करते हैं। जो बहुत ज़्यादा कुछ अचीव करते हैं उनमें मेजरमेंट ऑफ एग्जीक्यूशन की हैबिट कॉमन मिलती है हमें, एंड वहीं वो लोग जो कि बहुत कम अचीव करते हैं उनमें हमें मेजरमेंट ऑफ रिजल्ट की हैबिट देखने को मिलती है। सो इन लास्ट अगर मैं जल्दी से समराइज़ करूँ इस 4 स्टेप फार्मूला को, तो सबसे पहला था हमारा about having a clear vision, number 2 था हमारा about planning, how you will execute, number 3 था हमारा about controlling your process, and number 4 था हमारा about measuring your progress and more importantly focusing on the measurement of execution. अब इसी के साथ हम लोग चलते हैं अपने बोनस पार्ट के ऊपर। ऑथर ने अपनी इस बुक के अंदर टाइम मैनेजमेंट के लिए एक ब्लॉकिंग शेड्यूल के बारे में बात करी है, जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखो, इस जो स्ट्रेटेजिक ब्लॉकिंग है, ये शेड्यूलिंग है, ये आपकी एक्चुअल मदद कर सकती है, आपका बहुत सारा समय बचा सकती है। तो इसे ध्यान से सुनना। इसके अंदर सिंपली ऑथर क्या कहते हैं कि आप अपने दिन को 3 ब्लॉक्स के अंदर डिवाइड कर दो। ब्लॉक नंबर 1 है हमारा अबाउट स्ट्रेटेजिक ब्लॉक। ये जो टाइम होगा इसके अंदर सिर्फ आप स्ट्रेटेजिक टास्क पर ही काम कर रहे होंगे मिनिमम 3 घंटे के लिए। ये 3 घंटे का एक ब्लॉक होगा जिसमें आप कोई ईमेल चेक नहीं करोगे, कोई गपशप नहीं करोगे, कोई डे ड्रीमिंग नहीं करोगे, सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेटेजिक टास्क को कंप्लीट करने के ऊपर अपना फोकस लगा रहे होगे। Number 2, it is about buffer block. इसके अंदर क्या होगा, आप लोग छोटे छोटे टास्क को कंप्लीट कर रहे होंगे, जैसे ईमेल्स पढ़ना, मैसेजेस का रिप्लाई कर देना। ब्लॉक नंबर 3 क्या है हमारा, अबाउट ब्रेकआउट ब्लॉक।
देखो, सक्सेस का मतलब सिर्फ यही नहीं है कि आप चौबीसों घंटे काम करते रहो। आपको अपने माइंड को भी टाइम देना है, बॉडी को भी टाइम देना है रेस्ट एंड रिचार्ज के लिए, ताकि आप फुल कैपेसिटी के साथ वापस से आ सको एंड काम कर सको। So now at the end I hope कि आपको ये जो आज की वीडियो है हमारी वो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। आज की इस वीडियो में मेनली हम लोगों ने 12 week year program के बारे में बात करी है, जिसके अंदर सिंपली ऑथर हमें बताते हैं कि हम एक साल को 12 महीने ना मानकर 12 वीक्स की तरह कंसीडर कर सकते हैं। देखो, इस चीज़ से हो क्या रहा है मैं बता देता हूँ आपको। आपकी मेंटालिटी में शिफ्ट आता है। आपकी मेंटालिटी में किस टाइप का शिफ्ट आता है, आपका टाइम के प्रति जो आपका माइंड का जो पर्सपेक्टिव है वो चेंज होता है। अगर आप इस तरीके से सोचना चालू कर देते हो तो कि 3 महीने मतलब एक साल, तो यहाँ पर at the end of the day आपके टाइम वेस्ट करने के जो चांसेस हैं वो बहुत कम हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमने बात कर ली कि नाउ यहाँ पर एक दिन किससे रिफ़र कर रहे हैं हम, एक वीक किससे रिफ़र हो रहा है एंड टोटली एक मंथ किस चीज़ से रिफ़र हो रहा है। अगर हम एक दिन भी वेस्ट कर रहे हैं तो जिसका मतलब है कि 4.5 डेज़ को हम वेस्ट कर रहे हैं। That is the reason कि यहाँ पर आपके टाइम वेस्ट करने के जो चांसेस हैं वो बहुत कम हो जाते हैं। So it is all about the game of your mind. आप अपने लिए एक एनुलाइज प्लानिंग करके अपने आप को एजम्पशन में फंसा कर रखते हो। देखो, बहुत ही ऊपरी लेवल से देखने पे ये चीज़ अनरियलिस्टिक लगती है कि हम एक साल के गोल को 3 महीने में अचीव कर लें, बट एक्चुअल में अनरियलिस्टिक तो ये चीज़ है कि हम एक साल का जो प्लान है हमारा वो हम एक बार में बना के बैठ जाएं एंड उसको एग्जीक्यूट करें, हम वहाँ पे पहुँच जाएं। So in my perspective also ये जो 12 week year का प्रोग्राम है ये चीज़ आपको रियली हेल्प कर सकता है अगर आप इसे रियली एग्जीक्यूट करते हो तो। Productivity इन्हेंसमेंट के लिए I don't think इससे बढ़िया कोई प्रोग्राम भी हो सकता है जहाँ पर आप 3 महीनों को एक साल की तरह लेकर के चल रहे होगे। So I personally even think कि ये चीज़ आपको रिजल्ट ला करके देगी अगर आप इस चीज़ को लेकर के सीरियस हो तो। I hope आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी एंड आपने कुछ ना कुछ तो ज़रूर सीखा होगा। एंड अगर आप सपोर्ट करना चाहते हो तो आपको पता है आपको क्या करना है। बाय the way, आप जिस भी चीज़ पे वीडियो चाहते हो उसके बारे में नीचे कमेंट डाउन कर सकते हो। एंड इन लास्ट विजिट करो www.growthex.org to simply read amazing book summaries in the textual format. सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इस साइट पर business, finance, communication, personality development, self improvement, इन सभी फील्ड से रिलेटेड बहुत सारी बुक्स की समरीज अवेलेबल हैं। एंड आपको जिस भी बुक की समरी चाहिए वहाँ पे सर्च का भी ऑप्शन दे रखा है, सर्च कर सकते हो उस बुक के बारे में, अगर होगी आ जाएगी। टेक केयर, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।